दोस्तों कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आ, ये मेरे ड्रैगन फ्रूट के फार्म का अपडेट है। ट्वेंटी सेवन जुलाई को मैंने जो है इसमें ड्रैगन फ्रूट के प्लांट को ट्रांसप्लांट कर दिया था और जो है अभी ट्रांसप्लांट के लगभग 21 दिन हो चुके हैं और 21 दिनों में क्या ग्रोथ है आ, वो आप देख सकते हैं। 21 दिनों में जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है इसमें नए स्टेम्स जो है निकल कर आए हैं। हर पौधे में एक दो दो तीन स्टेम्स जो है ये इसी तरह निकल के आए हैं। ये पास का मैं मैं भी एक पोल दिखाता हूँ, इसमें भी आप देख पाएंगे कि स्टेम्स जो है वो निकल कर आए हैं, नए स्टेम्स। ये भी नए स्टेम्स हैं और इस तरफ देखिए वो भी नए स्टेम्स है। तो इसमें मैं देख रहा हूँ कि बहुत अच्छा ये जो है नए नए स्टेम्स जो है इक्कीस दिनों में इन्होंने बहुत अच्छा ग्रोथ पकड़ा है और हर पौधे में जो है नए स्टेम्स निकल के आ रहे हैं। लगभग यहाँ पे जो है एक हज़ार पौधे हैं, ढाई सौ फूल है, तो लगभग हर पौधे में जो है नए स्टेम्स निकल कर आ रहे हैं। आप दूर भी देख रहे होंगे कि हर पौधे में नए स्टेम्स जो है वो बाहर आ रहे हैं। तो ग्रोथ वाइज ये बहुत अच्छा चल रहा है। इक्कीस दिनों में जो है ये अच्छा ग्रोथ कर रहा है। इसके साथ साथ ही हम लोग को एक और काम करना पड़ गया, जैसे कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में पौधे को ट्रांसप्लांट किया था तो इसमें जो है हम लोगों ने सीधा ट्रांसप्लांट कर दिया था, बट जैसे ही इसमें नए स्टेम्स निकले और ये जैसे ही बड़ा बड़ा होने लगा तो क्या हुआ कि इस पौ, इन पौधों पे लोड बढ़ने लगा और वो पीछे की तरफ झुकने लगे। तो हम लोगों को जो है ये जो आप देख रहे हैं वाइट वाइट ये प्लास्टिक की ये आती है, तो इसको जो है हम लोगों को पौधे में बांधना पड़ा ताकि जो है ये झुके नहीं और इसके जड़ जो है बाहर नहीं निकले। क्योंकि इसमें जो हम लोग ट्रांसप्लांट कर रहे थे तो हम लोग पौधे के तने को बहुत ज़्यादा नीचे नहीं दे रहे थे, क्योंकि इसमें जो है एक बीमारी पनप जाती है जिससे पौधे सड़ने लगते हैं। तो इसलिए हम लोगों ने सिर्फ जड़ को ढका था और और जब देखा कि मैंने लोड बढ़ गया तो मैं इसको जो है आ, आ, प्लास्टिक के सुतली से इसको जो है बांधा है हर पौधे में। जब ढाई सौ पोल हैं, हर पोल को जो है आप देख सकते हैं, हर पोल में जो है हम लोगों ने इसको वाइट धागे से बांध दिया ताकि जो है पौधा सीधा चले, जो नए स्टेम्स निकलने वो सीधा है अपने डायरेक्शन में वो निकले, जिससे कि जो है इसका एक ग्रोथ अच्छा रहेगा। तो ये इस तरह का था। बट आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो रहने वाला है कि एक ड्रैगन फ्रूट के पौधे में येलो फंगस का अटैक होता है, जिससे कि क्या होता है कि पौधे पीले पड़ने लगते हैं, पीले पड़कर सड़ने लगते हैं। ये कब होता है? ये ये होता कब है? जब आप पौधे को ट्रांसप्लांट करते हैं तो ट्रांसप्लांट के लगभग आप सात या आठ या दस दिन के बाद पाएंगे कि जो है पौधे पीले पड़ने, कुछ हर पौधे नहीं, कुछ कुछ पौधे जो हैं वो पीले पड़ने लगते हैं और वो सूखने लगते हैं। तो आज के वीडियो का टॉपिक यही रहने वाला है कि उसको उस उस बीमारी को कंट्रोल कैसे करें। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक बहुत ही अच्छा और ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहने वाला है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like नहीं किया है तो वीडियो को Like करें। और चलिए देखते हैं कि क्या है उसके उपाय। तो तो क्या होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, मैं यहाँ पे एक इमेज लगा रहा हूँ जिसमें कि मैंने दिखाया है कि कैसे पौधे जो है पीले पड़ने लगे थे और वो सूखने लगे हैं। होता क्या है कि हम लोग बाहर से पौधे मंगाते हैं और उसको लगाते हैं, अगर वो बहुत अधिक मात्रा में सूखने लगेगा तो एक, क्योंकि इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा इसमें आ जाता है तो इतना कॉस्ट बियर करना मुश्किल है। तो उसके लिए जल्दी जल्दी से एक उपाय करना पड़ता है। तो पहला तो हमेशा ध्यान में ये रखें, जब आप पौधे ट्रांसप्लांट कर रहे हैं और ये जो आप देख रहे हैं ये गुम्बदनुमा स्ट्रक्चर जो इसमें बना हुआ है, तो ये हम लोगों ने क्रिएट किया था, तो इसमें कंपोस्ट वगैरह मिला के डालते हैं। तो क्या होता है कि उसमें किसी तरह का फंगस आता है जो पौधे पर अटैक करता है। तो इसका स्टार्टिंग से हमें क्या ध्यान में रखना चाहिए कि जैसे हम लोग इसमें कंपोस्ट डालते हैं तो कंपोस्ट को पहले हमें लिक्विड ट्राई ट्राइकोडर्मा या पाउडर के फॉर्म में एक ट्राइकोडर्मा होता है जो ऑर्गेनिक फंगिसाइड होता है, उससे हम लोगों को अपने कंपोस्ट को ट्रीट कर लेना चाहिए, उसके बाद ही इस पर जो है उपयोग में लाना चाहिए। तो इससे क्या होता है कि इसमें बहुत हद तक कंट्रोल होता है। दूसरा है कि अगर फिर भी अगर ये आ रहा है तो इसमें मैंने दो तरह की दवाई का इस्तेमाल किया था। एक तो केमिकल वे में ही मैं गया था, अभी स्टार्टिंग में पौधे छोटे हैं तो आ, अचानक से जब अटैक होता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए तुरंत एक्शन के लिए हमें क्या कहता है केमिकल वे में ही जाना पड़ा। उससे कोई नुकसान नहीं है, स्टार्टिंग में आप दे सकते हैं, केमिकल वे में जा सकते हैं ताकि जो है पौधे बहुत ज़्यादा मात्रा में ख़राब ना हो, क्योंकि ये अगर पौधे ज़्यादा मात्रा में ख़राब होते हैं तो ये एक तरह का नुकसान होता है उससे। तो हम लोगों ने दो तरह का इस्तेमाल किया, एक तो ऑर्गेनिक वे में भी गया, उसमें क्या था लिक्विड ट्राइकोडर्मा था, वो लिक्विड फॉर्म में था, उसका हम लोगों ने स्प्रे किया। उसका मैं इमेज यहाँ पर लगा देता हूँ, वो जो दवाई मैंने इस्तेमाल किया था वो उसको मैंने, वो लगभग 500 सौ एम एल का था, उसको मैंने 100 लीटर पानी में जो है दो किलो गुड़ के साथ फर्मेंट करके तीन चार दिनों उसके बाद उसका स्प्रे चलाया था हंड्रेड परसेंट का, मतलब कि अगर एक टैंक है तो उस टंकी में पूरा वही लिक्विड फंगिसाइड ही जो है ट्राइकोडर्मा जो था लिक्विड फॉर्म में, उसको मैंने डाला था और फिर स्प्रे किया था। दूसरा है कि दो दवाई आती है, एक वो जो कि बहुत बेहतरीन और बहुत कारगर, एक साफ करके आती है, आ, ये और मतलब केमिकल फंगिसाइड होता है साफ, और उसके साथ उसके साथ जो मैंने यूज किया था वो था आ, एक एंटी बायोटिक करके आती है उसके साथ में ही, वो उसका नाम जो है स्ट्रिप्टोसाइक्लिन करके है, वो उसका भी मैं इमेज यहाँ पे लगा देता हूँ। और उसका भी मैंने क्या है दोनों को एक साथ मिक्स करके अच्छे से आ, और उसको बराबर मात्रा में डिवाइड करके, जैसे कि अब एक पैकेट मैंने डेढ़ सौ वन फिफ्टी ग्राम का एक पैकेट मंगाया था और मिक्स करके मैंने आ, पानी में पहले जो है उसको मिक्स कर लिया, फिर उसको डिवाइड करके मुझे चार टंकी का स्प्रे इसमें लगा था तो मैंने चारों में बराबर मात्रा में डिवाइड कर दिया पूरे पैकेट को और अच्छी मात्रा से स्प्रे कर दिया। इससे क्या हुआ कि बहुत अच्छा एक कंट्रोल हुआ और सारे वो जो प्रॉब्लम्स थे वो जो है रुकी गए, समझ लीजिए। एक बार और मैं चला दूंगा जिससे कि ये हंड्रेड परसेंट जो है वो सिक्योर हो जाएगा।
तो यही था आज के जो है एक इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को देना था। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like नहीं किया तो वीडियो को Like करें और कमेंट में अपने सुझाव दें कि आगे हमें किस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए। और आगे का टॉपिक जो है, अगला वीडियो जो होने वाला है उस पर उसमें जो है मैं आपको बताऊंगा कि ड्रैगन फ्रूट में, ड्रैगन फ्रूट के पौधे में पानी कब देना चाहिए, कैसे हमें पता चलेगा कि अब मुझे ड्रैगन फ्रूट के पौधे में पानी की ज़रूरत है। तो बहुत ही अच्छा एक वीडियो होगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आ, उसको भी आप लोग देखिएगा और अगला वीडियो वही होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।